अगते कुकिंग रेसीपे में आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर की ग्रेवी वाली सबसी बनाने के लिए में सुखे मसालों के जरुवत पड़ेगी दो सूखी लाल मिर्च, जीरा, तेज पत्ता, काला जीरा, काली मिर्च, लॉंग इलाईची और ये थोड़ा सा जवाईन और एक डाल चीने गैस ओन कर दिया है मैं कड़ाई को थोड़ा देद गरम करूँगी अब ये कड़ाई गरम हो चुकी है, अब मिसमें ये सारे सूखे मसाले डाल दूँगी अच्छी तरह से भुन लूँगी तब तक इसका कलर थोड़ा सा डाक ना हो जाए देखे हमारी मिर्ची का कलर भी थोड़ा डाक हो गया है और एक हलकी सी खुशबू भी आने लगी है ये मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं अब इन सारे भुनेवे मसालों को मैं निकाल लूँगी मैंने कड़ाई में टू टेबिल स्पून ऑयल डाल दिया है इसे मैं फोड़े देर गरम करूंगी ये ऑयल गरम हो चुका है अब इसमें ये सारे भुनेवे मसाले में डाले लूँगी और इसको थोड़ी देर तक मैं फ्राई करूंगी देखी मैंने दो हरी मिल्च डाल दिया है अब मैं इसमें कटि हुए लैस्ट डालूंगी और कटि हुए अजरग डालूंगी थोड़ी देर के लिए प्राई कर लेंगे तब तक लैस्ट और अजरग अच्छी तरह से प्राई हो जाएं लैसुन का कलर ब्राउन हो चुका है अब इसमें कटि हुए प्यास डालूंगी हमको प्यास को पूरी तरह से पकाना ही है हलका सा कलर ब्राउन आ जाए तो हम इसको ग्यास ओफ कर देंगे हम पूरी तरह से प्यास को नहीं पकाएंगे अब मैं ग्यास ओफ कर रही हूं और यह स तारे मसाले मैंने निकाल ले हैं, अब इसे मैं मिक्सर में इसका पेस्ट बना दूँगे, मैंने उस मसाले का अच्छे से पेस्ट बना लिया हैं मिक्सी में जब आप मिक्सी में इसका पेस्ट बनाए तो थोड़ा सा पानी भी डाल दे और मैंने इस तरह से टमाटर की भी प्य कढ़ाई गरम कर लिए अब इस पेस्ट को मैं इस कढ़ाई में डाल दूंगे इसे थोड़ी देव तक पकाएंगे जब तक यह पूरी तरह से ना छोड़ दें देखिए मसाला पक गया है इसका कलर भी हल्का ब्राउन हो चुका है अब मैं इसमें तोमैटो की प्यूरी डाल द चुका है अब इसमें में 1 चम्मक जीरा डाल दूंगी 1 चम्मच कashmiri Laal Mich dhaniya powder जब मच घरम मसाला जब आख गो अब पाांच से ना ग्योंसे तरह से पणा लोंगे पूरे मसाले अची तरह से पता है दो आलू बोईल करनी हैं, मैंने कुकर में बोईल करती टाइम, इसमें एक चमच नमक भी डाला थो, को भी आप 10 मिनिट के लिए पानी में भिगो के रख लें, मसाला अच्छी तरह से भून चुका है, अब मैं इसमें पानी मिक्स कर दूँगे, अब मैं इसमें बोईल पोटै और इसे मैं निकाल लूँगे, विलू मटल की सबजी तयार है, इसे आप रोटी या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए,